हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। दोस्तों आज हम लोग खंड शिक्षा अधिकारी के मॉडल पेपर नंबर चौवन को करेंगे डिस्कस और अब तक हम लोग तिरेपन मॉडल पेपर को डिस्कस कर चुके हैं। तो शुरुआत करेंगे आज के इस टेस्ट सीरीज की। सबसे पहले मॉडल पेपर नंबर तिरेपन में जो मैंने आपको होमवर्क दिया था उसका सही आंसर देख लेते हैं, उसके बाद क्रम से आगे बढ़ेंगे। पहला सवाल ये था कि वायु प्रदूषण के जैविक सूचक के उदाहरण माने जाते हैं। सही जवाब इसका लाइकेंस। तो आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने इसका बिल्कुल सही जवाब दिया था। दूसरा प्रश्न था कि पशुधन आबादी गणना में कुल कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है, तो सही जवाब है चार पॉइंट छह परसेंट। एक बात और याद रखिएगा कि दो हज़ार उन्नीस में जो पशुधन गणना हुई थी ये क्रम में बीसवीं पशुधन गणना थी। इसके पहले जो पशुधन गणना हुई थी वो दो हज़ार बारह में हुई थी, ये उन्नीसवीं थी। और दो हज़ार बारह से अगर दो हज़ार उन्नीस की तुलना करें तो कुल पशुधन गणना में जो वृद्धि हुई है वो चार पॉइंट छह की हुई है। अगली बार जब ये जनगणना होगी यानी कि पशुधन गणना होगी तो ये सात साल के बाद होती है। जैसा कि आप जानते हैं कि पशुधन गणना सात साल के बाद और जनगणना दस साल के बाद होती है। तो अगली जो गणना होगी ये दो हज़ार छब्बीस में होगी। तो इतनी बात आप लोग बिल्कुल याद रखिएगा। अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि I am F के निदेशक मंडल में भारत द्वारा नामित कार्यकारी निदेशक कौन है, ये सवाल था। सही जवाब इसका प्रिंसटन यूनिवर्सिटी से पी एच डी सुरजीत भल्ला को नियुक्त किया गया है। किस, कितने साल के लिए? तीन साल के लिए। एन एस जी के नए निदेशक बने हैं अनूप कुमार सिंह। तो इतने पॉइंट्स हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा। इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उसके पहले चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे सब्सक्राइब का बटन होगा, दबा दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और ऑल पर आकर क्लिक कर दीजिएगा तो आपको भी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलने लगेंगे। पहला सवाल है कि सखारोव मानवाधिकार पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस से सम्मानित होने वाले व्यक्ति कौन है? देखिए आपको बता दें सखारोव मानवाधिकार पुरस्कार काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। सही जवाब इसका ऑप्शन बी है, चीन के इल्हाम तोहती ने यह पुरस्कार जीता है। फिलहाल वो चीन की एक जेल में है। तो सही जवाब है ऑप्शन बी। यूरोपीय संसद के वर्ष दो हज़ार उन्नीस के सखारोव पुरस्कार के लिए चीन के अल्पसंख्यक उइघुर समुदाय के, उइघुर एक वहां का समुदाय है, तो अर्थशास्त्री इल्हाम तोहती को चुना गया है। पचास हजार यूरो उन्हें दिया जाएगा। अठारह दिसंबर को यह सम्मान फ्रांस में स्ट्रासबुर्ग में दिया गया था। और तोहती जिनकी उम्र लगभग पचास वर्ष है, वो अलगाववाद के आरोप में चीन की एक जेल में बंद है। बात कर लेते हैं सखारोव मानवाधिकार पुरस्कार के बारे में। तो रूसी भौतिक विज्ञानी आंद्रे सखारोव की स्मृति में यूरोपीय संसद द्वारा स्थापित किया गया यह पुरस्कार वैचारिक स्वतंत्रता के लिए प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है। तो काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। इसके बाद दूसरा सवाल है कि I I F T C tourism impact award दो हज़ार बीस से किसे सम्मानित किया गया है? I I F T C tourism impact award, देखिए ये अवार्ड उन क्रिएटर्स को, डायरेक्टर को दिया जाता है जो लोग अपनी फिल्मों को अलग देशों में बनाते हैं, जिसकी वजह से टूरिज्म को जो है बढ़ावा मिलता है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, यानी कि ये पुरस्कार दिया गया है दो हज़ार बीस में जोया अख्तर को। एक फिल्म आई थी काफी समय पहले दो हज़ार पंद्रह में, एक्चुअली में दो हज़ार ग्यारह में आई थी ये, जिंदगी ना मिलेगी दोबारा। तो इसकी शूटिंग उन्होंने की थी स्पेन में। और दो हज़ार पंद्रह में एक फिल्म आई थी दिल धड़कने दो, इसकी शूटिंग उन्होंने की थी तुर्की में। तो इससे जो क्या हुआ था कि स्पेन और तुर्की में पर्यटन को बढ़ावा मिला था, जिसके लिए जोया अख्तर को यह पुरस्कार प्रदान किया गया है। देखिए, एशिया का सबसे बड़ा फिल्म पर्यटन कार्यक्रम आठवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म पर्यटन सम्मेलन, जिसको आप जिसको आप कहते हैं आई I F T C, यह महाराष्ट्र के मुंबई में आयोजित किया गया था। आई I F T C भारतीय फिल्म उद्योग, दुनिया भर की फिल्म आयोगों, पर्यटन कार्यालयों और उत्पादन सेवा कंपनियों के लिए एक विश्वसनीय मंच प्रस्तुत करने के लिए एशिया का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म भी माना जाता है। अगला सवाल है कि मूडीज इन्वेस्टर सर्विस ने दो हज़ार बीस में भारत में जी डी पी वृद्धि दर को घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? तो दोस्तों, इस समय पूरी दुनिया में मंदी अभी आई नहीं है निश्चित रूप से, लेकिन जो महामारी फैली हुई है इसकी वजह से ये उम्मीद की जा रही है कि आने वाला जो समय होगा उसमें आपको ये मंदी, रिसेशन देखने को आपको मिल सकता है। तो यहाँ पर जो सवाल है वो ये है कि मूडीज इन्वेस्टर सर्विस ने दो हज़ार बीस में भारत में जो जी डी पी की ग्रोथ होगी उसको कितने प्रतिशत बताया है? सही जवाब इसका दो पॉइंट पाँच परसेंट। देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट एम सी क्यूज है और ये पूछा जा सकता है, इसके पूछे जाने की संभावना सबसे अधिक है, तो ये आप बिल्कुल याद रखिएगा। थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं। वैश्विक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी जिसको नाम दिया गया है मूडीज, मूडीज इन्वेस्टर सर्विस ने कैलेंडर वर्ष दो हज़ार बीस में भारत की जो आर्थिक वृद्धि दर है वो अपने पहले के अनुमान को घटाकर अब ढाई परसेंट कर दिया है। इसके पहले उसने इसे पाँच पॉइंट तीन परसेंट रखा था, तो पाँच पॉइंट तीन परसेंट से डायरेक्टली दो पॉइंट पाँच पे आ गया। वजह जो वर्तमान में महामारी फैली है उसकी वजह है, ठीक है। तो कोरोना वायरस और उसके चलते देश दुनिया में आवागमन पर रोक के मद्देनजर आर्थिक लागत बढ़ गई है और इसी वजह से देश की जो वृद्धि दर है, जी डी पी की जो ग्रोथ रेट है वो घटने का अनुमान है। हालांकि दो हज़ार उन्नीस में इसे पांच प्रतिशत रखा गया था। मूडीज ने कहा कि अनुमानित वृद्धि दर के हिसाब से भारत में दो हज़ार बीस में आय में तेज गिरावट हो सकती है। इससे दो हज़ार इक्कीस में घरेलू मांग और आर्थिक स्थिति में सुधार की दर सबसे पहले प्रभावित होगी। एजेंसी ने कहा कि भारत में बैंकों और गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों के पास नकद धन की भारी कमी के चलते भारत में कर्ज हासिल करने को लेकर पहले से ही कई बड़ी बाधाएं। एक बात आप लोग और भी याद रखिएगा कि देखिए, किसी भी कर्मचारी या एम्प्लाई को जो सैलरी मिल रही है उसमें भी सरकार कोई भी कटौती नहीं कर रही है। यानी कि जो भी रिजर्व में रखा गया है पैसा, वो पैसा भी सरकार जो है खुल के जो है खर्च कर रही है ताकि जो जनता है वो इसमें पूरा सहयोग दे। और बहुत सारे जो दिहाड़ी मजदूर हैं उनको भी पैसे दिए जा रहे हैं ताकि वो लोग भी अपने घरों से ना निकलें। यानी कि सरकार पूरा प्रयास कर रही है, भारत सरकार का वाकई ये सराहनीय कदम है कि वो पूरा प्रयास कर रही है कि जनता पर इसका कोई भी दुष्प्रभाव ना पड़े। लेकिन खजाना तो खाली होगा ही, ये बात तो आप लोग समझ भी रहे हैं। सरकार को कुछ मिल नहीं रहा है क्योंकि सरकार का जो प्रोडक्शन है, जो टैक्स लेती है सरकार, और भी बहुत सारी चीजें हैं जो कि रुकी हुई हैं, तो इससे खजाना तो खाली हो ही रहा है और इसका सीधा सीधा प्रभाव जो है वो जी डी पी पर तो पड़ना ही है, भले ही आपके ऊपर ना पड़े, लेकिन कहीं ना कहीं से इसका प्रभाव आप पर भी पड़ेगा। तो वर्तमान में जो महामारी है ये जल्दी खत्म हो जाए, इसके लिए जरूरी है कि आप लोग सरकार के इंस्ट्रक्शंस को माने, अपने घरों में रहें ताकि आने वाला आपका जो भविष्य है वो भी खुशहाल रह सके। जम्मू कश्मीर और पूर्वोत्तर राज्यों में परिसीमन किए जाने के बारे में बात की जा रही है। तो यहाँ पर जो परिसीमन किया जाएगा उसकी अध्यक्षता कौन करेगा? चार विकल्प आपके सामने हैं। सही जवाब इसका न्यायमूर्ति रंजना प्रकाश देसाई, ये रिटायर्ड हो चुकी हैं न्यायमूर्ति रंजना प्रकाश देसाई। तो जम्मू कश्मीर और पूर्वोत्तर के जो चार राज्य हैं उनमें एक तो असम है, दूसरा है अरुणाचल प्रदेश, फिर है मणिपुर और चौथा है नागालैंड। तो असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर और नागालैंड के साथ जम्मू कश्मीर में विधानसभा सीटों का परिसीमन किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट की पूर्व जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई को परिसीमन आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। एक बात और भी आप लोग जान लीजिएगा कि जम्मू कश्मीर के पुनर्गठन के बाद अब इस केंद्र शासित प्रदेश में सात विधानसभा सीटें बढ़नी है। तो एक प्रश्न बनता है यहाँ पर, प्रश्न यह है कि जम्मू कश्मीर में परिसीमन के बाद सात सीटें बढ़ेंगी, ये तो मैंने बताया आपको। तो अब जम्मू कश्मीर में कुल कितनी सीटें हो जाएंगी, ये सवाल है यहाँ पर। तो सही जवाब क्या आप गेस कर सकते हैं? तो दोस्तों यहाँ पर सही जवाब है एक सौ चौदह। अब यहाँ पर थोड़ा डिटेल में जानना आपको जरूरी हो जाता है कि जम्मू कश्मीर के पुनर्गठन के पहले विधानसभा में कुल कितनी सीटें थी? सत्तासी सीटें थी। और जो गुलाम कश्मीर है उसमें कुल चौबीस सीटें थी। तो कुल टोटल मिला के एक सौ ग्यारह सीटें हो गई थी। इनमें से जो चार सीटें लद्दाख की भी शामिल थी, तो यानी कि कुल मिला के अगर देखा जाए तो एक सौ सात सीटें बची थी। तो अब जब इसमें कुछ सीटें और बढ़ने वाली हैं, कुछ सीटें क्या मतलब सात सीटें और बढ़ेंगी, तो एक सौ सात में सात जुड़ेगा तो कुल मिला के एक सौ चौदह सीट इसमें हो जाएगी। और गुलाम कश्मीर की जो चौबीस सीटें हैं वो यथावत रहेंगी। यहाँ पर एक बात और भी क्लियर कर लीजिएगा कि यह जो परिसीमन होने जा रहा है ये जनगणना दो हज़ार ग्यारह के आधार पर किया जाएगा, क्योंकि दो हज़ार ग्यारह के बाद तो कोई जनगणना हुई नहीं है और परिसीमन किया जा रहा है, तो ये दो हज़ार ग्यारह की जनगणना को आधार बनाकर ये जो परिसीमन है ये किया जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ये आपको बिल्कुल पता होना चाहिए। एग्जाम में आए ना आए फिर भी ये आपको पता होना चाहिए।
जम्मू कश्मीर में परिसीमन के पश्चात लोकसभा की कितनी सीटें हो जाएंगी? तो देखिए विधानसभा में तो एक सौ चौदह सीटें हो जाएंगी, लेकिन लोकसभा में कितनी सीटें होंगी ये सवाल बनता है। तो सही जवाब है इसका कुल मिला के पांच सीटें बनेंगी। थोड़ा डिटेल में चलते हैं। देखिए राज्य के पुनर्गठन के बाद जम्मू कश्मीर में लोकसभा की जो पांच सीटें थी वो यथावत पांच ही बनी रहेंगी। एक बात और याद रखिएगा कि जम्मू और कश्मीर में जो अंतिम परिसीमन हुआ था वो उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था। उन्नीस सौ पंचानवे में जब यह परिसीमन हुआ था तो राज्य में जो विधानसभा की सीटें थी जो कि पचहत्तर थी उनको बढ़ाकर सत्तासी कर दिया गया था। और सत्तासी सीटें होने की वजह से क्या हुआ कि जम्मू कश्मीर में जो क्षेत्रीय पार्टियां थी उनको काफी फायदा होता था। फारूक अब्दुल्ला सरकार ने जम्मू कश्मीर विधानसभा से प्रस्ताव ही पारित कर लिया था और अगले परिसीमन पर उन्होंने रोक ही लगा दी कि अब जो है उनके दोनों हाथों में मतलब फायदा ही फायदा था। तो दो हज़ार दो के चुनाव में कश्मीर और लद्दाख के मुकाबले जम्मू में मतदाताओं की संख्या जो थी वो काफी अधिक रही और जम्मू में क्षेत्रीय पार्टियां जो थी प्रभावित थी। तो यही वजह थी कि जो क्षेत्रीय दल थे कश्मीर के वो परिसीमन होने देना नहीं चाहते थे। लेकिन वर्तमान में स्थितियां बदल चुकी हैं। कश्मीर भी अब भारत का एक सामान्य राज्य बन चुका है, हालांकि यह केंद्र शासित है। नासा ने मार्च दो हज़ार बीस मिशन को क्या नाम दिया है? देखिए नासा ने एक मिशन जो कि जुलाई दो हज़ार बीस में नासा भेजेगा, तो वहां पर एक रोबोट को भेजा जाएगा, तो उसको नाम दिया गया है मार्स परसिवरेंस रोवर। परसिवरेंस की हिंदी होती है दृढ़ता, तो हिंदी में इसे आप दृढ़ता भी कहेंगे, इसका नाम दिया गया दृढ़ता। देखिए National Aeronautics and Space Administration जिसको कहते हैं नासा, नासा ने अपने मार्स रोवर का नाम जो रखा है दृढ़ता, और एक ऑनलाइन सर्वे किया गया था उसके आधार पर ही ये नाम चुना गया था दृढ़ता परसिवरेंस। तो नासा जुलाई दो हज़ार बीस में अपना मंगल अभियान भेजेगा और इसमें एक रोबोट वैज्ञानिक के रूप में वहां जाकर काम करेगा जिसका वजन लगभग एक हजार तिरालीस किलोग्राम यानी कि तेईस सौ पाउंड रहेगा। रोवर दृढ़ता मंगल पर पिछले माइक्रोबियल जीवन के संकेतों पर शोध करेगा और लाल ग्रह यानी कि मंगल से जो चट्टाने हैं उसके नमूने एकत्र करेगा ताकि अगली बार जब मानव मंगल पर जाना चाहे तो बहुत सारी चीजें पहले से स्टडी कर ली जाएं। पहले खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में किस विश्वविद्यालय ने पदक तालिका में पहला स्थान प्राप्त किया? तो पदक तालिका में जो पहला स्थान मिला है वो पंजाब विश्वविद्यालय को मिला है। सही जवाब इसका। तो याद रखिएगा कि पहले खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में पंजाब यूनिवर्सिटी जो है ये पहले स्थान पर रही है। अब एक बात और भी आप लोग याद रखिएगा कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में धाविका दुती चंद ने कितने मीटर स्पर्धा में स्वर्ण पदक हासिल किया? तो सही जवाब इसका, पहले तो उन्होंने सौ मीटर में हासिल किया था स्वर्ण और उसके बाद दो सौ मीटर में भी उन्होंने हासिल किया। तो सौ मीटर और दो सौ मीटर दोनों में उन्होंने स्वर्ण पदक हासिल किया है और ये भारत की एक तेज धाविका हैं।
याद रखिएगा कि चौबीस साल इनकी उम्र है और ये Kalinga Institute of Industrial Technology का प्रतिनिधित्व करती हैं और इन्होंने दो सौ मीटर की जो दौड़ है इसे तेईस दशमलव छह छह सेकंड में कंप्लीट किया था। वहीं पर सिल्वर मेडल जीता है किसने? महाराष्ट्र यानी कि मुंबई विश्वविद्यालय की कीर्ति विजय भोईते ने। उन्होंने चौबीस दशमलव नौ आठ सेकंड का समय लिया। मतलब आप समझ रहे हैं तेईस दशमलव छह छह सेकंड और चौबीस दशमलव नौ आठ सेकंड। अब आप समझ रहे होंगे कि एक सेकंड से भी कम समय का अंतर है, लेकिन सिल्वर और गोल्ड में ये परिणाम सामने आते हैं। इसलिए दोस्तों मैं आप लोगों से कहता हूं कि लगातार आप लोग पढ़ते रहिए, क्योंकि एक नंबर से ही सिलेक्शन हो जाता है और आधे नंबर से आपका सिलेक्शन रुक जाता है। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के अनुसार बिजली का तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? जैसा कि आप जानते हैं कि चाइना तो पहले स्थान पर है और दूसरे स्थान पर अमेरिका है। तो जब दो देश यहाँ पर हो गए तो तीसरे स्थान पर कौन सा आएगा? भाई नेपाल तो है ही, हो ही नहीं सकता, म्यांमार की मतलब अर्थव्यवस्था इसको अलाउ नहीं करेगी, तो भारत बचता है। तो इस प्रकार से एलिमिनेशन मेथड का हम प्रयोग करेंगे, भारत इसका सही जवाब है। वाणिज्य मंत्रालय द्वारा स्थापित Trust India Brand Equity Foundation India Brand Equity Foundation की एक रिपोर्ट में विश्व भर में सबसे अधिक विद्युत उत्पादन करने के मामले में चीन जो है ये पहले स्थान पर, अमेरिका दूसरे स्थान पर है। वित्त वर्ष दो हज़ार सोलह में एक हज़ार चार सौ तेईस बिलियन यूनिट विद्युत उत्पादन के साथ भारत विश्व में तीसरा सबसे बड़ा विद्युत उत्पादक देश था। ये रैंकिंग अभी भी वर्तमान में भी सही है। हाल ही में किस राज्य ने राज्य में खेलों को बढ़ावा देने के लिए माताओं के सहयोग से सामाजिक नवाचार की शुरुआत की है? अब एक बात मुझे बहुत अच्छी लगती है इस प्रदेश की, यहाँ पर महिलाओं को खेलने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है और इसके लिए वो मतलब माता पिता पूरा सहयोग देते हैं कि वो घर की जो लड़कों की अपेक्षा लड़कियों को ज्यादा जो है सपोर्ट मिल रहा है, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। और दंगल मूवी अगर आपने देखी होगी तो उसमें भी इसी प्रदेश की लड़कियां थी, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। और आपको इतना बताना चाहूंगा कि सरकार भी यहाँ पर प्रोत्साहन देती है, तो ये जो इनिशिएटिव है सरकार का, उसमें ऐसी लड़कियां जो युवा माताएं हैं तो उनके अगर बच्चे हैं तो उनको जो है मतलब बच्चों को कैसे मैनेज किया जाए, इसके लिए उनको जो है मैनेज करने के लिए कुछ पैसे वगैरह दिए जा रहे हैं। और ये जो सोशल इनिशिएटिव है वो एक नई दिशा प्रदान करने के लिए खेल, महिला और बाल विकास सहित सात विभाग इसके लिए काम कर रहे हैं। सरदार सरकार जो है वो जल्द ही Mothers for Sports and Fitness नामक एक ऐप भी लॉन्च करने वाली है। तो ये बहुत ही अच्छी पहल है सरकार की, हरियाणा सरकार की।
अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस निम्न में किस दिन मनाया जाता है? देखिए जो मैंग्रोव वन होते हैं, ये जो समुद्र होता है, समुद्र के किनारे जो पेड़ पाए जाते हैं, तो जब सुनामी वगैरह आती है तो ये जो पेड़ होते हैं वो सुनामी की जो लहरें होती है बहुत ही विनाशकारी होती है, तो उसको आगे बढ़ने से रोकते हैं, इनको मैंग्रोव वन कहा जाता है। तो इनको बचाने के बारे में बहुत अधिक जो प्रयास किए जा रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस मनाया गया है पिछली बार इक्कीस मार्च को, दो हज़ार बारह से इसकी शुरुआत की गई है, दो हज़ार बारह से, ठीक है। तो यूनाइटेड नेशन के तत्वावधान में इसका आयोजन प्रतिवर्ष इक्कीस मार्च को किया जाता है। देखिए इक्कीस मार्च दो हज़ार बीस को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस मनाया गया, ये मैंने आपको बता दिया। और इसमें मैंग्रोव वनों के महत्व को स्वीकार कर तत्काल इनके संरक्षण की आवश्यकता पर बल दिया गया, अन्यथा की स्थिति में अगर सुनामी आया तो जो तबाही पिछली बार हुई थी उससे अधिक तबाही हो सकती है। सबसे इंपॉर्टेंट बात इसमें यह है कि वन दिवस दो हज़ार बीस की जो थीम है वो क्या है? वन और जैव विविधता, फॉरेस्ट एंड बायोडाइवर्सिटी। तो ये याद जरूर याद रखना। और यह दिवस पर्यावरणीय स्थिरता और खाद्य सुरक्षा में वनों के महत्व और महत्वपूर्ण भूमिका के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए प्रतिवर्ष इक्कीस मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस के रूप में मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा इक्कीस दिसंबर दो हज़ार बारह को उसने शुरुआत की थी इसके बारे में, और इक्कीस मार्च को यह प्रतिवर्ष मनाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैंने कई बार बता दिया आपको इक्कीस मार्च इक्कीस मार्च, ताकि आपको याद हो जाए। अच्छा, आप लोग कमेंट करके मुझे ये बताइए कि विश्व गौरैया दिवस ये कब मनाया जाता है? विश्व गौरैया दिवस ये भी मार्च के महीने में ही मनाया जाता है, तो आप बताइए, अभी हाल ही में मनाया गया था, तो बताइए कि कब मनाया गया था। अगला सवाल है कि छब्बीस मार्च को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा जी ट्वेंटी सम्मेलन मतलब कौन से देश ने कराया है? तो इसमें होस्ट जो कंट्री है वो है सऊदी अरब, ठीक है, सऊदी अरब। तो सऊदी अरब की अध्यक्षता रही। जी ट्वेंटी सम्मेलन इस बार वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा हुआ कोरोना के चलते, और इस सम्मेलन में दुनिया भर के बड़े देशों ने हिस्सा लिया और सबने मिलकर इस बीमारी, इस महामारी पर लड़ने की बात कही है। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी सम्मेलन में वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए हिस्सा लिया था। दो हज़ार बीस के लिए खेल की सबसे प्रभावशाली टॉप टेन महिलाओं की सूची में किस भारतीय महिला को पहला स्थान मिला? तो देखिए इसका जवाब भी एलिमिनेशन मेथड से ही निकालेंगे। पीटी उषा तो हो नहीं सकती है, प्रीति जिंटा नहीं, शिल्पा शेट्टी भी नहीं, तो बचती है नीता अंबानी। तो नीता अंबानी इसका सही जवाब है। रिलायंस फाउंडेशन की चेयरपर्सन है ये नीता अंबानी। इनको दो हज़ार बीस के लिए खेल की सबसे प्रतिभाशाली और प्रभावशाली टॉप टेन महिलाओं में शामिल किया गया। प्रतिभाशाली नहीं, ओनली प्रभावशाली। नीता अंबानी I P L में मुंबई इंडियंस क्रिकेट टीम की मालकिन है और अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति में भारत की प्रतिनिधि भी हैं। Sports business network I I sports connect, नाम क्या है इसका?
बिजनेस नेटवर्क है आई स्पोर्ट कनेक्ट ने पच्चीस में से दो हज़ार बीस की दस सर्वाधिक गौरवशाली महिलाओं को चुना है और इस सूची में टेनिस सुपरस्टार अमेरिका की सेरेना विलियम्स भी हैं, जिम्नास्ट सिमोन बाइल्स भी शामिल हैं। तो सही जवाब होगा इसका नीता अंबानी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि हाल ही में किस देश में नौ सौ नब्बे लाख साल पुराना दुनिया का सबसे छोटा डायनासोर का जो अवशेष है वो खोजा गया है? तो ये देश बन गया है म्यांमार। याद रखना, ऐसे क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट होते हैं। और अब होमवर्क के सवाल होंगे, मात्र तीन सवाल, इसका जवाब आपको देना है नीचे कमेंट बॉक्स में। पहला सवाल है कि अग्रहार अनुसंधान संस्थान संस्थान है एक अग्रहार रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा विकसित गेहूं किस्म का नाम क्या है? आप गूगल कर सकते हैं, लेकिन जवाब आप दीजिएगा। दूसरा सवाल है कि एबल पुरस्कार दो हज़ार बीस का विजेता किसे चुना गया है? तीसरा सवाल है उत्कल दिवस यानी कि ओडिशा दिवस ये कब मनाया गया है? तो ये तीन सवाल हैं, इसका जवाब आपको देना है। और दोस्तों हमारा जो Android App है ये भी प्ले स्टोर पर मौजूद है, इसको भी आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। सोशल मीडिया पर अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें Study with Gyan Prakash लिखकर फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, टेलीग्राम या कहीं पर भी फॉलो कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे हम आपसे अगले वीडियो में। रात आठ बजे एक क्लास होगी सामान्य ज्ञान की, सामान्य अध्ययन की, जो कि लेखपाल भर्ती, सुपर टेट, रेलवे, समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी इत्यादि सभी परीक्षाओं में बहुत ही इंपॉर्टेंट रहती है। तो रात आठ बजे की क्लास भी आप लोग जरूर ज्वाइन कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Have a great day.